ने तो पिछले संवाद की एंडिंग बड़ी अच्छी कर दी और हम सबका मूड दिवाली के लिए बहुत अच्छा कर दिया है सर। अब बताइए, ये जो पिछला साल रहा है बाजार के लिए तो थोड़ा फ्लैट रहा, बट इसकी समीक्षा आप कैसे देखेंगे? आने वाले संवत के लिए आपका क्या नजरिया बन रहा है, जरा इस पर भी अपनी राय दें सर।
दीप, ये पिछला साल भी मतलब कोई खास बुरा रह नहीं, बुरा नहीं रहा। Diwali से दिवाली तक हम ऊपर ही रहे और अगर ठीक ठाक से लोगों ने शेयर खरीदे तो उनमें पैसे भी बने और अगर पैसे नहीं भी बने तब भी आप जिस तरह की सिचुएशन में इस दिवाली मना रहे हैं, क्योंकि पिछली दिवाली से लेकर इस दिवाली के बीच में यूक्रेन रशिया वाला इतना बड़ा संकट हो गया कि एक तरह से लगभग लगभग पूरा विश्व युद्ध जैसा मामला हो गया। महंगाई इस लेवल पर पूरी दुनिया भर में पहुंच गई जो आप और हम कभी सोच नहीं सकते कि अमेरिका और यूरोप के देशों में भी दस दस परसेंट की महंगाई दर होगी, जो कि आमतौर पर कभी विकासशील देशों में भी नहीं होती, गरीब देशों में भी नहीं होती है। तो इन सब चिंताओं के बावजूद अगर बाजार डटे हुए टिके हुए हैं तो इसमें कोई डाउट नहीं कि पिछली दिवाली से ये दिवाली बेहतर है। ये तो दुनिया भर की बात है। हमारी अपनी दिवाली का जहां तक सवाल है, हम तो बहुत ही मजबूत स्थिति में हैं, स्पेशली जब दुनिया का हाल देखते हैं तो उसके मुकाबले में हम काफ़ी बेहतर हैं। तो मुझे नहीं लगता कि कहीं किसी को कोई शिकायत होनी चाहिए और शायद शिकायत होगी भी। एक और बड़ी बात जो इस दिवाली में आई है पिछली दिवाली से लेकर, हिंदुस्तान में इक्विटी मार्केट में लेकर रिटेल इन्वेस्टरों को आप पैसा लगाने का तौर तरीका और नजरिया बहुत तेजी से बदला है। अब लोगों को मंदी से डर नहीं लगता, मंदी में मौके ढूंढते हैं। जैसे ही बाजार कमजोर होते हैं उन्हें ये पता है कि लॉन्ग टर्म अप्रोच के साथ बाजार में बने रहना है, टिके रहना है। टिके रहेंगे, डटे रहेंगे तो पैसा बनेगा और अब तक बाजार ने यही करके दिखाया। तो मुझे पूरी उम्मीद है अगली दिवाली और आने वाली कम से कम तीन से पांच दिवाली बाजार इसी तरह से आपको पैसे बनाने के मौके देगा। अब सिर्फ अगली दिवाली तक का एक आउटलुक मैं जो आपको देना चाहता हूं उसमें सबसे पहली और सबसे बड़ी बात दीप यह है कि अगले छह महीने बाजार के लिए, दुनिया भर के लिए बेहद चुनौती भरे होंगे और वो चुनौती भरे समय की जो दिक्कतें हैं वो ज़्यादातर अंतर्राष्ट्रीय बाजारों की है और ग्लोबल प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो सकती है और उसमें भी ज़्यादा समस्याएं इस तरह की हो सकती है जिसमें कि आप किसी तरह की फिर से रशिया यूक्रेन जैसी जो सिचुएशन पिछले साल बनी है उस तरह की सिचुएशन वापस से आगे बनते हुए देख सकते हैं, क्योंकि चीन में जो कुछ भी इस वीकेंड पर हुआ है, फिर से शी जिनपिंग बड़े मजबूती के साथ नेता के तौर पर बनकर आए, तो हो सकता है आगे चलते हुए चीन की तरफ से कुछ ऐसे कदम हों, कुछ ऐसी पॉलिसीज बने जो दुनिया भर को थोड़ी मुश्किल में डाल सकती। एक वो है। दूसरा, महंगाई जब तक काबू में ना आ पाए और जब तक कि ब्याज दरें बढ़ना बंद ना हो जाए तब तक दुनिया भर के बाजारों के लिए चुनौतियां बनी रहेगी और ये चुनौतियां मुझे लगता है अगले छह महीने तक बनी रहेगी या छह महीने के भीतर भीतर खत्म होने के इनके संकेत आने लगेंगे। यानी कि मार्च अप्रैल तक का समय आपको मुश्किल भरा है जो निकालना है और इसी मुश्किल भरे समय में हो सकता है बाजार आपको एक बड़ा और आखिरी मौका दे। जी हाँ, अब की बार जो फॉल होगा अगर आया ग्लोबल मार्केट्स की किसी टेंशन की वजह से, वो आपके लिए आखिरी मौका होगा पैसा लगाने का, क्योंकि उसके बाद बार बार बाजार गिरेगा नहीं। अब उसमें कितना गिर सकता है? 25% डाउ गिरने के बाद, 35% 37% नैस्डैक गिरने के बाद, अब जो भी मिल जाए, 5% मिले या 15% यहां से और फॉल, वो आपके लिए गोल्डन चांस है, चाहे वो आप ग्लोबल मार्केट्स में पैसा लगाना चाहते हैं या Indian markets में। तो मुझे लगता है कि पहले 6 महीने बाजार आपको वो एक आखिरी गोल्डन चांस दे सकता है। दे तो दे, ना भी दे, बाजार की मर्जी पर ओबलाइज करे ना करें, लेकिन दिया तो दीप, उसको छोड़ना नहीं है। वो मौका बिल्कुल पकड़ लेना है और वो आखिरी चांस होगा। और मैं उम्मीद करता हूं, उम्मीद नहीं मेरा भरोसा है, ये उम्मीद वाली बात नहीं है कि दिवाली पर, मेरा ये विश्वास है और ये मेरा मानना है कि अगली दिवाली पर बाजार इस दिवाली से ऊपर आपको मिलेंगे। जी हाँ, हम पॉजिटिव होंगे अगली दिवाली पर, ऐसा मेरा स्ट्रांगली मानना है। और निवेश के मौकों के लिहाज से अगर आप जानना चाहते हैं, कुछ छोटे और कुछ बड़े सेक्टर्स मुझे पसंद है। छोटे सेक्टर्स में पेपर, टेक्सटाइल और लीकर, ये तीन सेक्टर ऐसे हैं जहां पर मुझे लगता है अगले एक साल आपको अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी और इस सेक्टर की अच्छी कंपनियां आप पसंद कर सकते हैं। एफएमसीजी सेक्टर और मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों का सेक्टर, ये दोनों सेक्टर मुझे बेहद पसंद है। यहां पर भी आपके लिए चुनिंदा निवेश के मौके बनेंगे। एफएमसीजी स्टॉक्स थोड़े से महंगे जरूर हैं, इसलिए आपको थोड़ा सेलेक्टिव होना पड़ेगा। इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियों में भी थोड़ा पैसा बन सकता है, सीमेंट थोड़ा ठीक रह सकता है। तो अब भी इस बाजार में पैसे बनाने के आपके लिए बहुत मौके बनेंगे, यानी कि अगला एक साल काफी बेहतर रहेगा पैसे बनाने के लिहाज से इस बाजार में। जी।
ये तो बढ़िया प्रेडिक्शन आ गया सर, बहुत लोगों की दिवाली का मूड और भी सुधर जाएगा कि अगला एक साल पैसा बनाने के लिए बहुत अच्छा मौका बन सकता है, एक डिप मिलेगा, उसका आपको पूरा फायदा उठाना है।